नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक। इस वीडियो में हम बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के उन क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो देखने में तो बहुत आसान है, लेकिन इन्हें अगर दोहराया न जाए तो एग्ज़ाम में हमेशा कन्फ्यूज़न के कारण हम इन्हें गलत करके चले आते हैं। दोस्तों, कठिन प्रश्न तो सामान्यतः सभी के लिए कठिन होते हैं, परंतु सरल प्रश्न को गलत करने वाला ही हमेशा पीछे रह जाता है। तो चलिए हम कोशिश करते हैं कि आपको आसान से आसान भाषा में इस क्वेश्चन को एक बार में ही याद करा दें। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भाषा का मुख्य कौशल है लिखना, सुनना, पढ़ना, बोलना, उपयुक्त सभी। देखिए, भाषा का प्रयोग लिखने, सुनने में, पढ़ने में, बोलने में सभी में प्रयोग होता है, तो इसलिए जो है इसका उत्तर है उपर्युक्त सभी। प्रश्न संख्या दो, भाषा के मुख्य तत्व होते हैं। अब देखिए, ध्वनि में भाषा का प्रयोग होता है, संकेत में भी और चिन्ह में भी, तो यानी कि भाषा के तत्व जो हैं इसमें से सभी हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, बालक को भाषा शिक्षा आई मीन भाषा शिक्षण की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए। तो राष्ट्रभाषा, मातृभाषा, द्वितीय भाषा, प्रादेशिक भाषा। देखिए, इसका उत्तर है मातृभाषा। मातृभाषा क्यों? क्योंकि बालक जब अपने शैशवावस्था यानी कि जीरो से पाँच वर्ष का जो उसका समय होता है, उसमें बालक सबसे ज़्यादा मातृभाषा को ही सुनता है। और बच्चे बचपन में यानी अपने छोटी अवस्था में बहुत ही ज़्यादा किसी चीज़ को आसानी से सीख लेते हैं और उनके सीखने की क्षमता काफ़ी तेज़ होती है, इसलिए वो मातृभाषा को के गूढ़ शब्दों को भी आसानी से समझते हैं। इसलिए अगर उन्हें शिक्षा मातृभाषा में दी जाए तो काफ़ी आसानी होगी उन्हें समझने में और चीज़ों को याद करने में। मातृभाषा का अर्थ है परिवार की भाषा, माँ की भाषा, पिता की भाषा या फिर सभी। तो देखिए, हमेशा मातृभाषा का अर्थ ये नहीं है कि केवल माँ की भाषा। मातृभाषा का अर्थ है जो हमारे, जैसे हमारा जो घर है तो घर के आसपास जो भाषा बोली जाती है, खासकर हमारे परिवार में, वो हमारी मातृभाषा होती है। तो इसलिए जो है ये आपके परिवार की भाषा, माँ की भाषा, पिता की भाषा, सभी की भाषा जो है आपकी मातृभाषा है। और ख़ासकर याद रखिएगा कि मातृभाषा का ये जो क्वेश्चन है ये कई कई बार रिपीट हो चुका है, इसलिए इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा।
मातृभाषा का मुख्य उद्देश्य होता है। अब देखिए, जो मातृभाषा होती है उसका मुख्य उद्देश्य है मानसिक विकास, शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास या फिर सभी। तो खासकर इसकी एक ट्रिक भी है यही कि अगर किसी क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए कि उपयुक्त सभी, तो खासकर जहाँ तक आप देखोगे कि 95% क्वेश्चंस में आपका उपयुक्त सभी वाला जो है सही आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि है आगमन विधि, निगमन विधि, अनुकरण विधि या फिर सभी। तो देखिए यहाँ पे जो है मातृभाषा की शिक्षण विधि है अनुकरण। अनुकरण का मतलब होता है कि फॉलो करना किसी को, है ना। तो आप देखो कि जो बच्चा होता है, छोटा बच्चा होता है, वो ज़्यादातर भाषा होता है वो दूसरों का सुनकर सीखता है। तो इसलिए मातृभाषा सामान्यतः सिखाई नहीं जाती है, बच्चा स्वयं अनुकरण करके सीख लेता है। इसलिए मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि है अनुकरण विधि। क्वेश्चन नंबर सेवन, भाषा अधिगम के कारण होते हैं भाषा विज्ञान, व्याकरण, भाषा कौशल या सभी। तो इसका आंसर है सभी। क्वेश्चन नंबर एट, शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रत्यय के प्रवर्तक हैं B S Bloom, Robert Glaser, B O Smith, I A Davis. तो इसका आंसर है I A Davis. Question number nine है, शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है Robert Mager, Robert Miller, B S Bloom, B O Smith. अब देखिए, अगर आपने बीएड या फिर बीटीसी किया है तो आपको पता होगा कि जब हम लेसन प्लान बनाते हैं तो उसमें जो है हम ब्लूम टेक्सोनॉमी के थ्रू जो है उसकी मदद लेते हैं उसमें, और उसके बाद जो है ब्लूम टेक्सोनॉमी के थ्रू जो है हम उद्देश्यों का वर्गीकरण भी करते हैं। यानी कि जो हम उद्देश्य लेसन प्लान के थ्रू बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उसके जो हम उद्देश्य तय करते हैं, चाहे वो ज्ञानात्मक हो, चाहे बोधात्मक उद्देश्य हो या क्रियात्मक हो, वो हमारे ब्लूम टेक्सोनॉमी से ही आए हैं। तो इसलिए उद्देश्यों का वर्गीकरण जो है बी एस ब्लूम ने किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण। अब देखिए, अभी मैंने आपको बताया ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, यानी नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन। ठीक, ये हो गया आपका ज्ञानात्मक नॉलेज, भावात्मक आपका अंडरस्टैंडिंग और क्रियात्मक आपका हो गया एप्लीकेशन। देखिए नॉलेज, नॉलेज वाला जो उद्देश्य होता है यानी ज्ञानात्मक उद्देश्य, यह वह होता है कि हम जो पढ़ाएँ बच्चे को, जो फैक्ट पढ़ाएँ, जैसे गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ है, तो बच्चा ज्यों का त्यों उसे याद कर ले। ठीक है, ये हो गया ज्ञानात्मक उद्देश्य। भावात्मक उद्देश्य क्या है? भावात्मक उद्देश्य ये है कि हम कहें कि आप बताइए कि गौतम बुद्ध ने गृह का त्याग क्यों किया, तो बच्चा जो है उसको अपने शब्दों को जोड़कर एक उत्तर बनाए और उसको आपके सामने प्रस्तुत करे, यानी उसमें उसकी भी मानसिक शक्ति का प्रयोग हो, वो होता है भावात्मक उद्देश्य, अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग लेवल। और जो तीसरा होता है आपका क्रियात्मक उद्देश्य यानी एप्लीकेशन लेवल। हम बच्चे से कहें कि भारत का नक्शा बना हो जिसमें नेपाल वगैरह हो, हम बच्चे से कहें कि आप बताइए गौतम बुद्ध किस स्थान पर पैदा हुए, उसे मानचित्र पर इंगित करिए। तो बच्चा उठे और जाकर उंगली से, पॉइंटर से नेपाल के उस लुम्बिनी नामक स्थान पर उंगली रखे और बताए कि सर यहाँ पर, यानी उसने अपनी मांसपेशियों का प्रयोग करके अपने नॉलेज को अप्लाई किया है। तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन लेवल। ये तीनों लेवल जो हैं आपके शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं। तो यानी इसका उत्तर है सभी। प्रश्न संख्या ग्यारह, सूक्ष्म से स्थूल की ओर जो शिक्षण सूत्र है इसका पालन, सॉरी यहाँ पालना लिखा है, ये होगा पालन, आ, किस विधि में स्पष्ट दिखाई देता है? यह आगमन, निगमन, प्रदर्शन, प्रोजेक्ट। तो सूक्ष्म से स्थूल की ओर निगमन विधि में होता है। ठीक है, प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुसरण करता है? तो प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी, आपके ऑप्शन है आगमन विधि, निगमन विधि, प्रदर्शन विधि, प्रोजेक्ट विधि। तो देखिए इसका उत्तर है आगमन विधि। सबसे आगमन विधि में क्या होता है? सबसे पहले बच्चों को एग्जाम्पल दिए जाते हैं, यानी उदाहरण दिए जाते हैं, और उदाहरण के बाद जो है फिर उसको नियम बताए जाते हैं। ठीक है, तब यहाँ पे होता है रूल, है ना। और जो निगमन विधि होता है आपका, निगमन विधि इसके जस्ट अपोजिट होता है। सबसे पहले बच्चों को नियम बताए जाते हैं, उसके बाद फिर उससे जो है चीज़ों को हल कराया जाता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए कौन सी विधि आपकी दृष्टि में उत्तम होगी? तो देखिए यहाँ पे है व्याख्यान विधि, समस्या समाधान विधि, आगमन विधि, निगमन विधि। अब देखिए यहाँ पे आगमन विधि ही सही उत्तर है। क्यों? क्योंकि छोटे बच्चों को सबसे पहले हम, हम उदाहरण देते हैं, ठीक है, सबसे पहले हम उदाहरण उनको दे देते हैं, उदाहरण देने के बाद तब उनसे समस्या का समाधान करवाते हैं, है ना। चलिए, हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या होती है ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। इसका आंसर है ग्यारह। भाषा की प्रथम सार्थक इकाई होती है। अब देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन है, अक्षर, शब्द, वाक्य या फिर कोई नहीं। तो देखिए खासकर कुछ बच्चे इसमें सही आंसर करके चले आते हैं अक्षर को, कि एक सार्थक इकाई है। वास्तव में देखिए जो अक्षर है वह भाषा की सबसे सूक्ष्म इकाई है, सबसे छोटी इकाई है, लेकिन सार्थक इकाई नहीं है। क का कोई अर्थ नहीं निकलता है। जो भाषा की सबसे सार्थक इकाई है वह है आपका शब्द, ठीक है, क्योंकि शब्द का ही एक सार्थक अर्थ निकलता है। अगर इसमें आपको लग रहा हो वाक्य, तो वाक्य का भी एक सार्थक अर्थ होता है, लेकिन वाक्य से भी जो छोटा है, तो हम बात कर रहे हैं प्रथम की, प्रथम सार्थक, तो इसलिए जो है शब्द सही ऑप्शन है। गद्य साहित्य का मुख्य प्रकार या स्वरूप है सर्जनात्मक गद्य, वर्णनात्मक गद्य, भावात्मक गद्य या फिर सभी। तो देखिए इसमें जो है सर्जनात्मक गद्य सही ऑप्शन है। गद्य शिक्षण की मुख्य विधि है उद्बोधन विधि, प्रवचन विधि, स्पष्टीकरण विधि या फिर सभी। तो गद्य शिक्षण में हम इन सारी विधियों का प्रयोग करते हैं। माध्यमिक स्तर पर गद्य शिक्षण में प्रयोग में लाई जाने वाली विधि, यानी कौन सी विधि है जो माध्यमिक स्तर में गद्य शिक्षण में प्रयोग में ली जाती है? अर्थबोध, प्रवचन, स्पष्टीकरण या फिर सभी। तो देखिए यहाँ पे भी इसका उत्तर है सभी, यानी माध्यमिक स्तर पर भी गद्य शिक्षण में अर्थबोध, प्रवचन, स्पष्टीकरण का प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, व्याकरण शिक्षण की मुख्य विधि है। तो व्याकरण शिक्षण की मुख्य विधि क्या है? ये तो मैं कहूँगा कि ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जो है जैसे भी याद हो आपको याद कर लीजिए कि आगमन, निगमन, आगमन निगमन या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका सही आंसर है आगमन निगमन विधि, ठीक है। इसको ये कई कई बार जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसलिए उसके हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
आई होप आपको यह टॉपिक पसंद आया होगा। अगर आपके पास कोई क्वेरी या सजेशन है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसे ही नॉलेजेबल और यूज़फुल वीडियो मिलती रहे तो आप वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।